नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Educationstudypoint पर। आइए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। पहला क्वेश्चन है a upon two equal to B upon three equal to C upon five हो तो four A plus three B minus C पूरे का अपान बी का मान क्या होगा। अभी तक आप पिछले वीडियो में आप पढ़ चुके हो, आप जानते ही थे कि किस तरह हम लोग करते थे। A upon two equal to B upon three equal to C upon five. कुछ नहीं करना, ए के नीचे जो लिखा है वो ए की वैल्यू हो गई, जो बी के नीचे लिखा है वो बी की वैल्यू हो गई, जो सी के नीचे लिखा है वो सी की वैल्यू हो गई। यानी ए की वैल्यू हो गई कितनी, टू, बी की वैल्यू हो गई थ्री और सी की वैल्यू क्या हो गई फाइव। यही ले जाकर क्या करेंगे हम उसमें पुट कर देंगे, तो क्या हो गया फोर ए मतलब टू से गुणा प्लस तीन गुणे बी की वैल्यू कितनी है, बी अपान थ्री थ्री है, सी की वैल्यू कितनी है पाँच है, पूरे का अपान बी मतलब थ्री, तो चार दूनी आठ, तीन त्रिका नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह में से पाँच गए बारह, और बारह बटा तीन को मतलब तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कौन सही होगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल इसका सही हो जाएगा। नहीं समझ आएगा कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। आगे है ए अपान थ्री, मैंने कहा जो नीचे लिखा है वही उसकी वैल्यू हो जाएगी। अगर अनुपात में ऐसे नहीं दिए गए हैं तो आप मान चलिए ए की ई वैल्यू कितनी हो गई, ए बराबर है तीन और बी बराबर क्या है दो, जो ए के नीचे है वो ए की वैल्यू, जो बी के नीचे लिखा है वो बी की वैल्यू। तो यही तीन और दो लेके जाके उसमें आप रख दो इक्वेशन में, क्या हो जाएगा, आप रखोगे तो दो गुणे तीन प्लस तीन गुणे दो बटे तीन गुणे तीन माइनस दो गुणे दो, दो तिया छः और तीन दूनी छः, तीन त्रिका नौ, नौ दूनी चार, छः छः बारह, बारह बटे पाँच। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। तो सीधी सी बात है, आपको जो नीचे आपको दिख रहा है ए बटा तीन और बी बटा दो, यही प्रभावित करता है कि जो ए के नीचे है वो ए की वैल्यू मानो, जो बी के नीचे है वो बी की वैल्यू मानो, और इन वैल्यूज को ले जाके आप उस इक्वेशन में रख दो, आंसर्स आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, कह रहे हैं सत्रह बटा सत्रह अनुपाती उन्नीस के प्रत्येक पद में क्या घटाया जाए कि अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाए। कुछ नहीं करना है, ये प्रश्न मैंने अगले वीडियो में एक बार समझाया था, थोड़ा रिवीजन कर लो। मान लीजिए यक्स घटा दिया जाए प्रत्येक पद में से, ठीक है, तो अनुपात पाँच बटे सात हो जाए। आपको पता है क्या हो जाएगा, सत्रह पचे क्या होता है पचासी, एक सेकेंड सॉरी, आ, क्या लिखा है, सत्रह minus x upon nineteen minus x equal to five one seven. अनुपात का मतलब बटा होता है। सत्रह सत्ते क्या होगा, एक सौ उन्नीस माइनस सात एक्स इक्वल टू ये पाँच है तो उन्नीस पचे पंचानवे माइनस क्या, ये पाँच एक्स। आपको पता है ऋण सात एक्स है, ये इधर आएगा क्या हो जाएगा, अगर ऋण सात एक्स और इधर आएगा ऋण धन धन हो जाएगा, ऋण दो एक्स हो जाएगा, और ये जो पंचानवे है उधर जाएगा तो एक सौ उन्नीस में से जब आप पंचानवे को घटा दोगे कितना आएगा, नौ में से पाँच गए चार और ग्यारह में से नौ गए दो, वो भी ऋण चौबीस आएगा, दो से काट दोगे बारह दूनी चौबीस, यानी ए की वैल्यू कितनी आएगी, बारह आएगी। करना कुछ नहीं है, बस एक प्रारूप फिर से समझा दूं। प्रत्येक पद में से आपको जैसे नाइन माइनस एक्स आपको करना है equal to five upon seven, इतना, चूंकि यक्स प्रत्येक पद में से घटा लें, मान मानना पड़ेगा ना, माना यक्स प्रत्येक पद में से घटाया जाए तो अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाए। आप फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो आपको आता है, इतना करोगे तो आपका बारह आ जाएगा, जो कि मैंने अभी करके दिखाया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है under root five under root five under root five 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 infinity तक। यह आमतौर पे अंडर रूट इस तरह से लगा रहता है पूरा। जब इस तरह से हो और यहाँ पे इन्फिनिटी का साइन हो तो इसकी वैल्यू हमेशा क्या होता है, आपको ट्रिक बताते हैं, हमेशा वैल्यू इसकी फाइव ही होगी। कोई भी संख्या इस तरह दिया हो, root four root four root four infinity तक, तो जान लीजिए इसकी वैल्यू फोर ही आनी है। अगर यहाँ इन्फिनिटी ना लगा होता तो उसका अलग फार्मूला होता है, लेकिन अगर कोई भी संख्या ऐसे दी गई है root six root six root six से लेकर इन्फिनिटी तक, तो मान के चलना उसकी वैल्यू सिक्स ही आएगी। सीधी सी बात है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, रूट पाँच। ऐसे ट्रिक्स आपको बताए जाएंगे जो आप चुटकियों में कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हो सकता है ये ऐसे क्वेश्चन आपके लिए एक नंबर का काम कर जाओ, एक नंबर से पास ही हो जाओ, काम हो जाता है कई बार। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक वृत्त की त्रिज्या, मैं इसीलिए तो सोच रहा हूँ कि जो सरल सरल प्रश्न है, जो थोड़े मीडियम लेवल के प्रश्न हैं, वो ना गलत हो जाए। बाकी कठिन प्रश्न होते हैं गलत तो कोई बात नहीं, उतना दुख नहीं होता, लेकिन जो आसान प्रश्न होते हैं वो अगर जब गलत होते हैं तो तकलीफ की मात्रा बढ़ जाती है। खैर, वृत्त की त्रिज्या दी गई है आर बराबर चौदह सेंटीमीटर, क्षेत्रफल इनको चाहिए। आपको पता है क्षेत्रफल ए बराबर पाई आर स्क्वायर होता है। पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात और आर स्क्वायर का मतलब, आर स्क्वायर मतलब आर बराबर चौदह है, स्क्वायर का मतलब क्या, चौदह गुणे चौदह, तो आर सात दूनी चौदह, ठीक है, तो सात दूनी चौदह। हालांकि ये क्वेश्चन थोड़ा गलत है, इसकी यहाँ जो चौदह लिखा गया है इसकी वैल्यू यहाँ पे सेवन होना चाहिए, नहीं तो ऑप्शंस मैच नहीं होंगे। तो यहाँ पे सेवन गुणे सेवन होगा, रुक जाइए, ये क्वेश्चन जहाँ चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या दिया है ये सात सेंटीमीटर होगा।
अब हम हल करेंगे तो वृत्त का रेडियस दिया था आर इक्वल टू कितना दिया है, सेवन दिया है, और वृत्त का क्षेत्रफल आपसे कह रहा है, तो क्या होगा, pi r square. Pi r square मतलब बाईस बटे सात पाई की वैल्यू होती है और आर की वैल्यू है सेवन, और फिर चूंकि आर स्क्वायर का मतलब होता है आर गुणे आर, मतलब सात गुणे सात, सात से सात कट गया, बाईस सत्ते एक सौ चौवन, यानी ऑप्शन इसमें कोई मैच नहीं कर रहा है, तो आपका इसका राइट आंसर ये होगा। ऑप्शन से क्या लेना देना, आपको प्रश्न सीखना है, मेरा उद्देश्य है प्रश्नों को सिखाना, तो ये हो जाएगा एक सौ चौवन क्या वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्नों की तरफ। अगर यहाँ मा-, मान लीजिए अगर ये चौदह ही है तब भी कोई दिक्कत नहीं थी, पाई आर स्क्वायर मतलब त्रिज्या दिया था तो चौदह गुणे चौदह, तो क्या करिएगा, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, तो आपको पता है कि बाईस से करो बाईस दूनी चवालीस, और चवालीस गुणे चौदह कर दो, जो आंसर गुणा करने पे जो आएगा वो उसका आंसर हो जाएगा, पर आपको यूनिट में दिखाना है, वर्ग सेंटीमीटर लिख देना है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक घन की भुजा छः सेंटीमीटर, तो घन का विकर्ण बताइए। आपको पता होना चाहिए कि घन का आयतन क्या होता है, घन का विकर्ण क्या होता है, घन का पृष्ठ क्या होता है। पहले तो ये जान लो, जो घन का आयतन होता है, जो आयतन होता है वो होता है ए क्यूब, विकर्ण होता है घन का ए रूट थ्री, और घन का जो पृष्ठ होता है वो होता है सिक्स ए स्क्वायर। ठीक है, ये घन का पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर। तो यहाँ हमसे पूछा गया है घन का विकर्ण, तो घन का विकर्ण बराबर ए रूट तीन, और जो कि घन का विकर्ण बराबर ए रूट तीन दिया है, और जबकि घन की भुजा क्या दी गई छः, तो जहाँ भुजा ए बराबर छः ही होता है सिक्स रूट तीन उत्तर हो गया इसका। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। भाई यहाँ ए क्या है, ये तो भुजा ही होती है ये, और घन का विकर्ण ए रूट तीन होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। घन का आयतन हम आपको बता चुके, घन का आयतन बराबर होता है ए क्यूब, और आयतन आपको दिया गया है दो सौ सोलह। घन का आयतन बराबर होता है ए क्यूब, तो जो कि आयतन की वैल्यू आपको दो सौ सोलह दिया गया है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, इसका घनमूल निकालना होगा दो सौ सोलह का, और आपको पता है दो सौ सोलह घनमूल आप निकालोगे तो आंसर छः आएगा। घनमूल निकालना नहीं आता तो हम आपको छोटा सा यहाँ करके दिखा देते हैं, वैसे आता तो सबको होगा। कैसे निकालते हैं, एक सौ आठ फिर काट दीजिए चौवन, फिर करिए सत्ताईस, फिर सत्ताईस को आप निकालिए, करते जाइए, जगह नहीं है वहाँ पे, तीन नौ सत्ताईस, तीन तिरिक्का नौ और तीन एकम तीन, तो दो तीन बार है और तीन तीन दो जो है तीन बार और तीन तीन बार है। तो जब कोई जोड़ा तीन बार मिल जाए तो उसको एक बार लिखते हैं, और तीन जो है तीन बार मिल गया तो उसको एक ही बार लिखते हैं, और दो गुणे तीन बराबर क्या छः, तो घन की भुजा क्या आ गई छः। ठीक है, घन की भुजा क्या आ गई छः, और घन का विकर्ण क्या होगा, विकर्ण रूट तीन होता है, ए रूट तीन होता है, तो छः रूट तीन। नहीं समझ पाए होंगे फिर बता रहा हूँ। घन का विकर्ण बराबर क्या होता है, घन का भुजा आ गया आपका छः, घन का विकर्ण क्या होता है ए रूट तीन, तो भुजा क्या आई है पहले से सिक्स मैंने निकाल लिया है, क्योंकि दो सौ सोलह घनमूल निकाले छः उसकी भुजा आई वो, तो भुजा यहाँ ए क्या होता है भुजा होता है, तो ये सिक्स रूट तीन क्या हो गया विकर्ण हो गया, चूंकि विकर्ण का फार्मूला ये, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। एक वर्ग का विकर्ण दस रूट टू सेंटीमीटर, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? हमें पता है वर्ग का विकर्ण क्या होता है फार्मूला, वर्ग का विकर्ण बराबर होता है भुजा रूट टू, और जो कि दिया गया है ten root two centimetre, root two से रूट टू कट जाएगा, भुजा की वैल्यू कितनी आ गई दस सेंटीमीटर। कितनी आई भुजा दस सेंटीमीटर। चाहिए क्या आपको, जब आपको भुजा दस सेंटीमीटर आ गया तो क्षेत्रफल क्या होगा, एरिया भुजा स्क्वायर है ना, भुजा स्क्वायर का मतलब क्या हो गया दस की घात दो, और दस घात दो मतलब दस गुणे दस यानी सौ वर्ग सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्ग का विकर्ण का फार्मूला आप लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। वर्ग की भुजा, वर्ग का विकर्ण बराबर होता है भुजा रूट टू। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक घन का आयतन 512 घन सेंटीमीटर घन की भुजा बताइए। आपको पता है घन का आयतन अभी मैं बता चुका हूँ ए क्यूब होता है, और दिया गया 512 घन की भुजा क्या होगी, 512 का आपको घनमूल निकालना पड़ेगा जो कि आठ आएगा। घनमूल निकालना अब आपको कैसे मैं बार बार सिखाऊं वो आप जानते ही हो, ये आठ होता है। अगर घनमूल नहीं आता है तो मैं फिर भी बता देता हूँ। चलिए ठीक है, देख लीजिए 512 का घनमूल कैसे निकालते हैं, क्योंकि मैं उन्हीं लोगों के लिए बना रहा हूँ जिनको शून्य से नहीं आता, तो मैं बता ही देता हूँ। दो दूनी चार, दो पंचे दस, दो छंग बारह। देखिए दो एक कम दो, दो जीरो जा जीरो, टू टू जा टू एट जा, फिर करोगे सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का फिर निकालो, इधर जगह नहीं है भाई, यहाँ देख लीजिए ये बत्तीस, फिर ये सोलह, फिर निकालते जाओ, ये निकालते जाओगे लास्ट में जब एक आ जाएगा तो काउंटिंग करना शुरू करो तीन तीन पे, यानी कि फिर दो तीन बार है तो इसका एक ही दो माना जाएगा। ऐसे यहाँ पे दो जो है तीन बार है तो इसका एक ही दो माना जाएगा, ऐसे नीचे भी दो तीन बार आएगा तो उसका भी एक ही दो माना जाएगा। फिर इसका, इसका और इसका गुणा करेंगे, दो दूनी चार दूनी आठ, यानी इसका क्या हो जाएगा आठ घन सेंटीमीटर। ए क्यूब बराबर अगर पाँच सौ बारह तो ए बराबर क्या घनमूल निकालोगे पाँच सौ बारह का, जिसकी क्या घनमूल होती है आठ, मैंने निकाल कर आपको दिखाया भी है। देखते हैं एक वर्ग की भुजा बारह सेंटीमीटर परिमाप क्या होगा। हमको पता है वर्ग का परिमाप बराबर क्या होता है चार गुणे भुजा।
और क्या दिया गया है भुजा, इसमें भुजा दिया गया है बारह, तो बारह चौक अड़तालीस क्या सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। I think आप सभी लोग प्रश्न समझे होंगे, प्रश्नों का लेवल भी ठीक ठाक था, ना बहुत कठिन था ना बहुत सरल था। ये प्रश्न स्पेशली उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल भी गणित को अभी सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, जो कम से कम बीस पच्चीस बाईस नंबर कर जाएं, जिससे।